हेलो फ्रेंड्स, वेलकूम वेक टू माई चैनल, स्वागता है आप सभी का मेरे सुपर लोगी चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि गरवती महिला जब मतलब प्रेगनेंट होती हैं, गरव में बच्चा होता है तो कौन-कौन से ऐसे अंग हैं जो काले पढ़ने लगते हैं तो दोस्तो गरव में लड़का होने की एक खास लक्षर होती हैं अगर चैनल पर आप पहली बारे चैनल को सब्सक्राइब करें सबी लेटिस्ट वीडियों का नोटिफिकेशन पाने के लिए दोस्तो हम लड़का लड़की में बेदवाब नहीं करते हैं इस चीज़ों को बढ़ावा देते हैं हमारे लड़का और लड़की दोनों ही एक समान है यही बात हम आपको भी बोलते हैं बेटा बेटी में बेदवाब ना करें इसी चीजों को बढ़ावा ना दें अपनी जिग्यासा और उत्सुकता को कम करने के लिए इस वीडियो को देख सकते हैं और बेटी बेटवा को सम्मान अधिकार बरावर दें उनको तो दोस्तो जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में अगर आप प्रेगनेंट हैं और बोले ना आथ अवश्य ही लेकर हैं दोस्तो पहले लक्षण को बात करते हैं अगर आप प्रेगनेंट हैं और आपको चौथा मंत चल रहा है इस वीडियो को आप चौथे मंत से देख रही हो या आप तीसरे मंत से देख रहे हो दोस्तो तीसरे मंत से लेकर नाइन मंत तक अ आपकी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का ही होगा तो दोस्तो बात करते हैं दूसरे लक्षन के बारे में जी यहां अगर आपकी गर्दन काली पढ़ने लग गई है काला पन नजर आने लग गया है उस पे तो दोस्तो आपकी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का ही पैदा होगा यानि कि आप एक नन्ने मुन्ने राजकुमार को जनम देने वाले हैं तो दोस्तो बात करते हैं तीसरे लक्षन के बारे में तीसरे लक्षन है अगर आपकी जो नावी बटन है वो काली पड़ गई है बहुत ज़्यादा काली हो गई है बहुत ज़्यादा डार्क कर लेते हैं अगर आपकी आँखों के नीचे काले गेरे पड़ गए है आपका जो फेस है वो काला पड़ने लग गया है जाईया हो गई है रिंकल्स निकलने लगे है डार्क सरकल होने लगे है आपका गिलो एकदम छिन गया है काला पड़ने लगा है फेस तो दोस्तों ऐसा मा से आपको एक भी दिख जाएं तो समझ लो यकीन मानो आपको एक लड़का ही पैदा होगा क्योंकि ये लक्षर बहुत ही खास होते हैं तो दोस्तों वीडियो को जादा जादा शेयर करें जैसरी किष्णा रादे रादे